नमस्कार, आज फिर हम हिंदी विषय के अंतर्गत एक patra lekhan लेकर आए हैं। तो ये पत्र आवेदन पत्र से संबंधित है। तो प्रश्न कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है। प्रश्न, भोपाल नगर निगम के सचिव को लिपिक की आवश्यकता है, सचिव को लिपिक पद के लिए आवेदन पत्र लिखिए। ठीक, ये हो गया प्रश्न। प्रश्न में दो चीज़ें बस समझ लेना कि पत्र का विषय क्या है और पत्र लिखना कैसे है। इतना अगर आपने समझ लिया प्रश्न में तो बस आपको लिखना बहुत आसान हो जाएगा। तो देखो क्या कहा है, भोपाल नगर, नगर निगम के सचिव को पत्र लिखना है, ठीक है, और किस पद के लिए, सचिव पद के लिए। तो दो चीज़ें हो गई। तो फिर चलो शुरू करते हैं। अब सबसे पहले हम लिखेंगे उत्तर। उत्तर लिखने के बाद लिख देंगे लिपिक पद के लिए आवेदन पत्र। अगर इतना ना आए तो आप सिर्फ आवेदन पत्र लिख लो। अगर आपको लगे नहीं मुझे ये भी समझ में नहीं आएगा तो फिर आप सिर्फ patra lekhan लिख दो। ठीक, तीन में से कोई भी एक लिख सकते हो। उसके बाद फिर हम एक लाइन छोड़ देंगे। वैसे कुछ नियम नहीं होता, अगर लाइन एक एक स्पेस करके लिखोगे तो बहुत अच्छा दिखाई देगा, खासकर उनके लिए जिनका राइटिंग लेखन ठीक नहीं है, और जिनकी राइटिंग है वो तो कैसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने सबसे पहले लिख दिया सेवा में, सेवा में के ठीक सामने लिख दिया दिनांक। तो दिनांक है इकतीस छः दो हज़ार और दो एक्स बना दिए जिससे सही वर्ष ना हो, क्योंकि परीक्षा में हम जो दिनांक लिखते हैं उसमें सही दिनांक नहीं लिखते, ध्यान रखिएगा, वहाँ पर हम इसको छिपा लेंगे। ठीक है। अब कहीं कभी-कभी अगर आप चाहें तो ये दिनांक के साथ ये सेवा में के सामने दिनांक ना लिख के इसके नीचे भी लिख सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा है क्योंकि आपको सेवा में के ठीक सामने लिखना है, आपको ये याद या रटना भी नहीं है कि लिखना कहाँ, सिर्फ समझ लेना कि ठीक इसके सामने लिखना है, ये बहुत अच्छा माना जाता है। आगे फिर हम लिख देते हैं सचिव महोदय। ठीक, ऊपर प्रश्न में क्या कहा गया था, सचिव को लिखिए, तो हम महोदय और सम्मान की लगा दिया, सचिव महोदय नगर निगम भोपाल। ठीक, अब हमने भोपाल इसलिए लिखा क्योंकि इसमें पहले से उल्लेख था। अगर स्थान का नाम उल्लेख ना हो तो आप मन से कहीं भी कोई भी लिख सकते हो। ठीक है, तो विषय लिखने के बाद फिर हम आते हैं, एक बस बात ध्यान रखना कि विषय जितना छोटा रहता है उतना अच्छा माना जाता है। फिर उसके बाद हम एक लाइन छोड़ देंगे, लिख देंगे महोदय और एक कॉमा लगा देंगे, फिर एक लाइन छोड़ देंगे। ठीक, उसके बाद हम पत्र लिखना शुरू करते हैं। तो पत्र इस प्रकार लिखेंगे, उपर्युक्त विषय के संदर्भ में विनम्र निवेदन है कि, इतना तो आप रट्टा मार लो, जब भी पत्र लिखो तो आप ये लाइन तो लिखो ही, कब, जब औपचारिक पत्र लिखो। ठीक है, अनौपचारिक के लिए नहीं, ये औपचारिक पत्र है। भोपाल नगर निगम से लिपिक पद के लिए दैनिक भारती में दिनांक पच्चीस छः दो हज़ार को विज्ञापन प्रकाशित हुआ था। उक्त पद के लिए मैं आवश्यक योग्यता रखता हूँ। विज्ञापन के अनुसार पद हेतु अपना आवेदन प्रस्तुत कर रहा हूँ। मेरी योग्यताएँ इस प्रकार हैं। पहला, बीएससी प्रथम श्रेणी, कंप्यूटर टाइपिंग 50 से 60 शब्द प्रति मिनट, आयु 24 वर्ष, कार्य अनुभव दो वर्ष, हिंदी और अंग्रेजी भाषा की जानकारी। ये प्रमुख हमारी क्या होगी, शैक्षणिक योग्यताएँ। फिर उसके बाद हम थोड़ा पैराग्राफ छोड़ के लिख देंगे, उक्त प्रमाण पत्रों की फोटो कॉपी आवेदन पत्र के साथ संलग्न है। संलग्न मतलब लगी हुई है। आशा करता हूँ कि आप मेरी योग्यता को देखते हुए एक बार अवसर देने की कृपा करेंगे। मैं पूरी ईमानदारी के साथ कार्य का वचन देता हूँ। फिर उसके बाद हम लिख देंगे ठीक नीचे धन्यवाद। धन्यवाद के बाद हम एक लाइन छोड़ देंगे, लिख देंगे आवेदक, है ना, आवेदन करने वाला, और फिर लिख देंगे का खा गा। ठीक है, इस तरह से ये आपका हो गया पूरा पत्र, है ना, का खा गा का नाम के स्थान पर लिख दिया। तो जब हम वास्तव में किसी को लिखेंगे तब अपना नाम, पता, दिनांक सब पूरा सही सही लिखेंगे। जब परीक्षा में लिखेंगे तब हम क्या करेंगे, इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे और जब पूरा पत्र लिख देंगे तो इस प्रकार से दिखाई देगा। अब ये पूरा पत्र कैसा दिखाई देता है इसको और हम देख लेते हैं। जब आप पूरा पत्र लिख लेंगे तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। ये देखो आपका उत्तर, सेवा में सचिव, विषय, महोदय, ये पूरी विषय वस्तु और ये आवेदक। अगर इस तरह से आप आकर्षक पत्र लिखेंगे तो आपको निश्चित तौर में पूरे में पूरे अंक मिलेंगे। अब पत्र लिखते समय हमें कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है, तो सबसे पहले ये ध्यान रखना कि जो भी हम लिखेंगे ये शब्द हमारे कैसे होने चाहिए, एकदम शुद्ध सही होने चाहिए। किसी प्रकार के अगर इनमें गलतियां होंगी तो उसमें अंक कटते हैं। अब इससे अशुद्धियों से बचने के लिए क्या करेंगे, आप हमेशा पत्र लेखन में ऐसे शब्दों का प्रयोग करना जो आप सरल और सही लिख पाते हो। जो आपको शब्द कठिन लगते हों या मुश्किल लगते हों उन शब्दों का कभी प्रयोग ना करें। ठीक है, और इसी तरह से आप कई दूसरे पत्र लेखन या विषयों का अभ्यास करेंगे तो निश्चित तौर में अगर आप मान लो जैसे ये पत्र है, इसको आप देखकर दो से तीन बार लिखो और फिर बगैर देखो लिखो, बगैर देखे लिखने के बाद मिलान कर लो तो आपको पता चल जाएगा आपने कितना सीखा है। उसी तरह से आप दूसरे विषयों पर भी अभ्यास कर सकते हैं। अगर कोई ऐसा विषय हो पत्र से संबंधित जिसमें आपको लिखने में कोई कठिनाई, तो आप हमें कमेंट करके भेज सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे ही अभ्यास करेंगे तो निश्चित तौर में आप बहुत अच्छे ढंग से एक आ, आसानी से पत्र लिखना सीख जाएंगे। तो फिर आज के लिए इतना ही, हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।